हेलो welcome here इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे क्लास इलेवन का first chapter the living world. ठीक है तो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि आप इस चैप्टर के अंदर क्या क्या सीखने वाले हो। इस चैप्टर को पढ़ने के बाद आपको क्या क्या नई चीज़ें पता चल जाएंगी। तो सबसे पहले तो यहाँ पर ये देखो, ये फोर पॉइंट्स लिखे हुए हैं, what is living, यानी कि सबसे पहले तो आप यही सीखोगे कि क्या लिविंग है, कौन सी चीज़ लिविंग है और कौन सी चीज़ लिविंग नहीं है। हम किस तरीके से पता लगा सकते हैं कि ये चीज़ को हम लिविंग कंसिडर करेंगे या फिर नॉन लिविंग कंसिडर करेंगे। तो सबसे पहले आप ये सीखोगे। Second thing is diversity in a living world, कितनी ज़्यादा वेराइटीज़, कितने टाइप ऑफ एनिमल्स, यानी कि कितने टाइप्स के हमारे लिविंग बींग्स इस यूनिवर्स के अंदर प्रेजेंट हैं, तो उनके अंदर क्या क्या डाइवर्सिटी है वो हम यहाँ पर सीखने वाले हैं कि कैसे एक एनिमल दूसरे एनिमल से डिफ़र करता है, उन्हें हम किस तरीके से कैटेगराइज करते हैं। Then taxonomic categories के बारे में सीखेंगे। फॉर एग्जांपल, हर एक चीज़ के लिए हमने ग्रुप ऑफ एनिमल्स आप बोल सकते हो, यानी कि टैक्सोनॉमिक कैटेगरी को आप रिलेट कर सकते हो ग्रुप से, कि एक जैसे दिखने वाली चीज़ों को हम एक ग्रुप के अंदर रखेंगे। तो अभी आप जब इस चैप्टर को पढ़ोगे तो अब आपको और डिटेल में समझ में आएगा। अभी बस इसकी हाईलाइट देख लो। Then है टैक्सोनॉमिकल एट। इसका क्या मतलब है कि कोई भी जैसे हमारा ऑर्गेनिज्म है उसे हम किस तरीके से प्रिजर्व कर सकते हैं, तो वो हम किसके अंदर पढ़ेंगे, टैक्सोनॉमिकल एड्स के अंदर पढ़ेंगे। फॉर एग्जांपल अगर हम इसे थोड़ा सा मैं बताऊं तो जैसे हमारा जू होता है जहाँ पर एनिमल्स वगैरह प्रेजेंट होते हैं, या फिर बोटेनिकल गार्डन होता है जहाँ पर हमारे क्या है सारे तरीके के प्लांट प्रेजेंट होते हैं। तो किस तरीके से हम लिविंग ऑर्गेनिज्म को, अपने ऑर्गेनिज्म को प्रिजर्व कर सकते हैं लिविंग, या फिर जैसे हर्बेरियम है तो वहाँ पे हमारे डेड ऑर्गेनिज्म होते हैं, मतलब प्लांट्स की लीव्स वगैरह होती हैं उसके अंदर, तो वो हम वहाँ पर डिस्कस करेंगे। फिलहाल आपको ये चीज़ समझ में आ गई कि इस चैप्टर के अंदर हम चार चीज़ें पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले ये पढ़ेंगे कि लिविंग क्या है, उसके बाद diversity, then taxonomical categories and taxonomical aid. ठीक है, तो अब यहाँ पे मैं आपको इस किस तरीके से पढ़ाने वाली हूँ इस चैप्टर को, पहले वो सुन लो। तो हम पूरा चैप्टर यहाँ पर नहीं डिस्कस करने वाले हैं। इस चैप्टर के अंदर क्या क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो मैं आपको यहाँ पर बताऊंगी। ठीक है, अलॉन्ग विद that आप अपनी एनसीईआरटी लेकर के बैठ जाओ, जो जो इंपॉर्टेंट लाइन होगी उसे मार्क करते जाना अपनी बुक के अंदर। सो स्टार्ट करते हैं। तो अगर हम पहले फर्स्ट पैराग्राफ की बात करें तो इसके अंदर कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट नहीं है, बस इतनी सी बात है कि इस चैप्टर की हेल्प से आप ये सीख जाओगे कि what is living, कि लिविंग क्या है, हम किस तरीके से पता लगा सकते हैं, वही इस वाले मतलब पैराग्राफ में सिर्फ इतना सा लिखा हुआ है। ठीक है, तो आगे चलते हैं। What is living, किस तरीके से हम बता सकते हैं कि कोई चीज़ लिविंग होगी या फिर नहीं। तो अभी तक अगर हम अपने जनरल नॉलेज के बेस पे बात करें या फिर अगर आप खुद सोचने में बैठो कि लिविंग क्या है, तो आप बोल सक आप यही बोलोगे जनरली कि अगर किसी के अंदर ग्रोथ हो रही है, उसके अंदर रिप्रोडक्शन हो रहा है, ability to sense environment, maybe ये इतना ना सोचो, बट इतना तो हमें ये पता ही है कि अगर किसी ऑर्गेनिज्म के अंदर ग्रोथ हो रही है तो हम उसे जनरली मतलब इतना सबको पता होगा कि वो हमारा क्या होते हैं, लिविंग होते हैं। तो यहाँ पर हम सिर्फ एक कैटेगरी मतलब एक चीज़ के बारे में नहीं पढ़ेंगे कि ग्रोथ ही हमारा लिविंग है, और भी बहुत सारे फैक्टर्स पढ़ेंगे कि जिनके बेस पे हम डिसाइड कर सकते हैं कि ये ऑर्गेनिज्म हमारा लिविंग है या फिर नहीं है।
अलॉन्ग विद that जिसे हमें पता है कि ग्रोथ it means living है, बट अगर आपको ध्यान हो, मतलब अगर आप सोचो थोड़ा सा डिटेल में जाओ, तो जैसे हमारे सैंड है, अगर सैंड कलेक्ट होती जा रही है किसी भी प्लेस पे तो उसके अंदर भी तो उसका मास में तो तब भी इंक्रीज हो रहा है, तो उसे हम लिविंग क्यों नहीं कंसिडर कर रहे। तो यहाँ पे सिर्फ एक फैक्टर की हेल्प से हम नहीं बता सकते, इसका मतलब इतना सही है कि हम एक फैक्टर की हेल्प से नहीं बता सकते कि ये चीज़ हमारी लिविंग है। हमारे को नंबर ऑफ फैक्टर्स को कंसिडर करना पड़ेगा। अगर वो उनमें से मोस्ट ऑफ द करेक्टरिस्टिक्स को फॉलो कर रही है तो हम उस चीज़ को कह सकते हैं कि ये चीज़ हमारी लिविंग है, ठीक है। तो अब अपनी बुक के अंदर इसे मार्क कर लो। अगर किसी ऑर्गेनिज्म के अंदर ग्रोथ हो रही है, रिप्रोडक्शन हो रही है, एबिलिटी टू सेंस इन्वायरमेंट है, तो हम उसे एक तरीके से कंसीडर कर सकते हैं कि वो चीज़ हमारी लिविंग हो सकती है। इसके अलावा अगर थोड़ा सा और डिटेल में जाएं तो अगर किसी ऑर्गेनिज्म के अंदर मेटाबॉलिज्म हो रहा है, मेटाबॉलिज्म क्या होता है, सम ऑफ रिएक्शंस जो भी, जो कि किसी एक लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर होती है। जैसे कि हम अपनी ही बात करें तो हमारे अंदर भी कंटिन्यूसली थाउजेंड्स ऑफ रिएक्शन चलती रहती हैं जिनका हमें आइडिया नहीं है, बट वो कंटिन्यूसली हो रही होती है हमारी बॉडी के अंदर। तो जो नंबर ऑफ रिएक्शंस होती हैं एक लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर, उसे हम क्या बोलते हैं, मेटाबॉलिज्म, ठीक है। इसके अलावा और कौन से फैक्टर्स हैं जिनके बेस पे हम लिविंग थिंग को, मतलब लिविंग बीइंग को कैटेगराइज करेंगे, ability to self replicate, self organise, तो इन सबको मार्क कर लो, ठीक है। अब यहाँ पे बात करते हैं ऑल लिविंग ऑर्गेनिज्म ग्रो, यानी कि अगर कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है तो वो ग्रो करेगा। कैसे ग्रो कर सकता है, या तो उसके मास में इंक्रीज हो रहा होगा या फिर उसके नंबर में इंक्रीज हो रहा होगा। तो हम दो चीज़ों के बेस पे जनरली कंसीडर करते हैं। फॉर एग्जांपल हम अपनी ही बात करें तो जैसे हमारे मास में इंक्रीज हो रहा है, हमारे नंबर में इंक्रीज को हम कैसे रिलेट कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल सेल, हमारी बॉडी के अंदर नंबर ऑफ सेल्स इंक्रीज होती रहती हैं, तो यहाँ पे मास और नंबर में जो इंक्रीज हो रहा है उसे हम किसके अंदर कंसिडर करते हैं, ग्रोथ के अंदर कंसीडर करते हैं, ठीक है। तो मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म के अंदर हम बात करें तो उनके अंदर ग्रोथ कैसे होती है, सेल डिवीज़न की हेल्प से ग्रोथ होती है, ठीक है। यहाँ पे बस इसमें इतना ही आपको यहाँ पे मार्क करना है, ठीक है। Unicellular organism also grow by cell division, ये तो हमें पता ही है। अमीबा की अगर हम बात करें तो वहाँ पर भी सिंपल सेल डिवीज़न हो रहा होता है, ठीक है। यहाँ पे आपको इतना मार्क करना है। अब यहाँ पे ये देखो, non living organism also grow if it increase in body mass as a criteria of growth. तो यहाँ पे कह रहे हैं कि जो नॉन लिविंग ऑर्गेनिज्म है वो भी ग्रोथ करेंगे अगर हम कंसीडर करें कि अगर बॉडी के मास में इंक्रीज हो रहा है तो वो ग्रोथ है। फॉर एग्जांपल वही माउंटेन्स वगैरह और सैंड माउंट्स वाला वो जो मैंने आपको बताया, तो वही चीज़ यहाँ पर लिखी हुई है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे मार्क करो अपनी बुक के अंदर, growth therefore can not be taken as a defining property of living organism. तो ग्रोथ को हम कंसीडर नहीं कर सकते कि ये हमारी डिफाइनिंग प्रॉपर्टी होगी, क्योंकि हमने अभी पढ़ा कि जो नॉन लिविंग चीज़ें हैं उनके अंदर भी ग्रोथ हो रही है, तो ग्रोथ को हम as a living factor consider नहीं कर सकते, ठीक है। आगे चलते हैं।
Reproduction likewise is a characteristics of a living organism. अब हम बात करेंगे कि रिप्रोडक्शन को हम किस तरीके से कंसीडर कर सकते हैं कि ये हमारा ग्रोथ मतलब ये हमारे लिविंग बीइंग को कैटेगराइज करने में हेल्प करेगा। तो अगर हम बात करें अपनी मतलब ह्यूमन बींग्स की अगर हम बात करें तो हमारे अंदर कौन सा रिप्रोडक्शन होता है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है। ये तो बहुत जनरल क्वेश्चन है, I think आपको पता भी होगा। इसके अलावा अगर हम बात करें यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म की तो उनके अंदर जनरली एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन देखने को मिलता है। जैसे कि हमारी फंगी हो गई तो उनके अंदर हमारे एसेक्सुअल स्पोर्ट्स की हेल्प से वो रिप्रोड्यूस करती हैं। अभी आप जब आगे पढ़ोगे तो आप देखोगे कि फंगी को भी फर्दर क्लासेस के अंदर कैटेगराइज कर रखा है, वो इस चैप्टर के अंदर नहीं है, वो डिफरेंट चैप्टर के अंदर है। तो वहाँ पर आप सीखोगे कि हमारी फोर क्लासेस ऑफ फंगी हैं, उनके अंदर किस तरीके से या सेक्सुअल स्पोर्ट्स की हेल्प से रिप्रोडक्शन होता है। इसके अलावा देखो प्लेनेरिया, इसे मार्क कर लो, जो जो मैं यहाँ पे मार्क कर रही हूँ वो आपको अपनी एनसीईआरटी के अंदर भी मार्क करना है क्योंकि उसमें से क्वेश्चंस आ सकते हैं। तो जो प्लेनेरिया है, फ्लैटवॉर्म है, इनके अंदर कैपेसिटी होती है ट्रू रीजनरेशन। इसका क्या मतलब है, जैसे अगर आप इसे थोड़ा सा इस तरीके से रिलेट कर सकते हो, जैसे छिपकली होती है, आपने देखा भी होगा अगर उसकी पूंछ कट जाती है तो वो कुछ टाइम बाद वापस आ जाती है। तो इसी तरीके से प्लेनेरिया या फिर फ्लैटवॉर्म्स जो होते हैं उनके अंदर कैपेसिटी होती है ट्रू रीजनरेशन की, उनकी बॉडी में कोई भी पार्ट जब लॉस्ट हो जाता है तो वो दोबारा से रीजनरेट कर पाते हैं उसको, ठीक है। तो इसे मार्क करना है आपको। इसके अलावा आपको इस वाले पैराग्राफ में से ऐसे कुछ इंपॉर्टेंट है नहीं, तो आगे चलते हैं। यहाँ पर देखो ये आपको मार्क करना है। तो हमने अभी तक इतना पढ़ा कि जैसे लिविंग बीइंग की अगर हम बात करें कि अगर हम ये बोल सकते हैं कि अगर किसी के अंदर रिप्रोडक्शन हो रहा है तो वो लिविंग है, बट यहाँ पर हमें पता है कि हमारे काफ़ी सारे जो इनफर्टाइल्स ह्यूमन कपल्स होते हैं तो वो लिविंग तो है बट उनके अंदर रिप्रोडक्शन नहीं हो रहा, तो हम उन्हें नॉन लिविंग तो नहीं कंसीडर कर सकते, वो हैं तो लिविंग ही। इसी तरीके से जो म्यूल्स होते हैं, म्यूल्स क्या होता है, जो हमारा हॉर्स और डंक डोंकी होता है उनके कॉम्बिनेशन से म्यूल्स की फॉर्मेशन होती है। उनके एक तरीके से आप बोल सकते हो हाइब्रिडाइजेशन से दोनों के जीन्स को कंबाइन किया जाता है और उससे म्यूल्स फॉर्म होता है, तो वो भी हमारा रिप्रोड्यूस नहीं कर सकता बट वो है तो लिविंग। इसी तरीके से स्टेराइल वर्कर बीज, जो हमारी मधुमक्खियाँ होती हैं वो भी उसमें से जो वर्कर बीज भी होती हैं वो क्या होती हैं हमारी रिप्रोड्यूस नहीं कर पाती। तो ये सारे अगर हम बात करें म्यूल्स की, वर्कर बी की या फिर इनफर्टाइल ह्यूमन कपल्स की, ये सब लिविंग तो हैं लेकिन ये रिप्रोड्यूस नहीं कर पा रहे, तो इसीलिए हम इसको भी कंसिडर नहीं कर सकते as a characteristics of living organism. तो यहाँ पे इसे लिख लो, मार्क कर लो, reproduction also can not be an inclusive defining characteristics of living organism. समझ में आ गया ना इतना कि ये है लिविंग पर ये रिप्रोड्यूस नहीं कर पा रहे, तो हम रिप्रोडक्शन के बेस पे किसी चीज़ को नहीं बता सकते कि वो चीज़ लिविंग होगी या फिर नहीं होगी। इन शॉर्ट मतलब बस इतना ही सा था, ठीक है। आगे चलते हैं और अब हम फिर नेक्स्ट करेक्टरिस्टिक्स की बात कर रहे हैं, that is another characteristics of life is metabolism. तो मेटाबॉलिज्म मैंने अभी आपको बताया।
कि हमारी बॉडी एक लिविंग ऑर्गेनिज्म, हमारी नहीं जितने भी हमारे लिविंग ऑर्गेनिज्म हैं उन सब की बॉडी के अंदर क्या हो रही होती है, केमिकल रिएक्शन। तो जो सम ऑफ केमिकल रिएक्शंस किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर होती हैं उन्हें हम क्या बोलते हैं, मेटाबॉलिज्म। ठीक है, फिर यहाँ पे बस वो इतना सा लिखा हुआ है कि जितने भी हमारे लिविंग ऑर्गेनिज्म हैं वो सब केमिकल से मिल करके बने हुए हैं। फॉर एग्जाम्पल हम बात करें अपनी तो हमारे अंदर भी कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, फॉस्फोरस और इसके अलावा भी और भी मिनरल्स हैं, उनके अमाउंट जो है वेरी कर रहे हैं, कुछ कम अमाउंट में है, कुछ ज़्यादा अमाउंट में है, बट कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन ये तो मेजर अमाउंट में हमारी बॉडी के अंदर प्रेजेंट होते ही है। इसके अलावा फॉस्फोरस है, सल्फर है, तो ये सब भी प्रेजेंट होते हैं। वो जब आप एक चैप्टर पढ़ोगे मिनरल न्यूट्रिशन करके है तो वहाँ पे आपको वो अच्छे से समझ में आ जाएगा। मैक्रो न्यूट्रिएंट, माइक्रो न्यूट्रिएंट करके वहाँ पर बताया हुआ है। तो अभी हम इसी चैप्टर में <laughs> कोई कंटिन्यू करते हैं, आगे चलते हैं। तो यहाँ तक समझ में आ गया कि मेटाबॉलिज्म क्या होता है। ठीक है, इस यहाँ पर देखो, यहाँ पे मार्क कर लो, ये जो मैं अभी आपको बता रही थी, the sum of total of all chemical reaction occurring in body is a metabolism. ठीक है, तो जितनी नंबर ऑफ रिएक्शंस हो रही हैं बॉडी के अंदर वो हमारा क्या है, मेटाबॉलिज्म है। आगे देखते हैं, मतलब मार्क कर लो, non non living object exhibit metabolism. इसका क्या मतलब है कि लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर तो मेटाबॉलिज्म होता है। मेटाबॉलिज्म क्या है एक बार और बता रही हूँ मैं कि नंबर ऑफ केमिकल रिएक्शंस जो कि बॉडी के अंदर होती हैं, पर जो नॉन लिविंग ऑर्गेनिज्म होते हैं उनके अंदर मेटाबॉलिज्म नहीं होता। इसीलिए हम जो मेटाबॉलिज्म है इसे defining feature of living organism consider कर सकते हैं। इसका क्या मतलब है कि हम मेटाबॉलिज्म को बोल सकते हैं कि अगर किसी ऑर्गेनिज्म के अंदर मेटाबॉलिज्म है तो वो एक लिविंग ऑर्गेनिज्म होगा। इतना क्लियर हो गया। आगे चलते हैं, यहाँ वाले नेक्स्ट पैराग्राफ में देखो, इस पैराग्राफ में बस इतना सा लिखा हुआ है कि हमारे पास एबिलिटी होती है लिविंग ऑर्गेनिज्म के पास कि वो रिस्पॉन्ड कर पाते हैं टू द एनवायरनमेंट स्टिमुली। मतलब कि जैसे गर्मी, ठंड, इस तरीके से जो वेदर के अंदर चेंजेस होते हैं, लाइट, वाटर, टेम्परेचर, तो हम इनके इस रिस्पॉन्ड कर पाते हैं इन फैक्टर्स के अकॉर्डिंग। I think ये समझ में आ गया होगा कि हमें ठंड लग रही है, गर्मी लग रही है, या फिर जो हमारे प्लांट्स होते हैं उनके अंदर जो रिप्रोडक्शन है वो भी काफ़ी बार वेदर पे डिपेंड करता है, और कुछ एनिमल्स भी ऐसे होते हैं जिनके अंदर ये चीज़ें जो हैं रिप्रोडक्शन वगैरह के प्रॉपर्टीज़ जो है वेदर पे डिपेंड करती है। तो ये हम इसमें बस इतना सही है कि जो लिविंग ऑर्गेनिज्म है वो रिस्पॉन्ड करते हैं टुवर्ड द एनवायरनमेंट. ठीक है, आगे चलते हैं। इसके बाद यहाँ पर देखो एक क्वेश्चन पूछा हुआ है कि एक ह्यूमन पेशेंट, मतलब एक ह्यूमन बीइंग है, वो कोमा के अंदर गया हुआ है, कोमा के अंदर है, ठीक है, उसके हाँ in hospitals virtually supported, otherwise brain dead, brain dead है उसका, the patient is not self conscious, self conscious नहीं है। तो यहाँ पर हम उसे लिविंग कंसीडर करेंगे या फिर नॉन लिविंग। तो यहाँ पे इसे मार्क कर लो, वो हमारा किसके अंदर आएगा, लिविंग के अंदर आएगा ह्यूमन बींग्स में, अगर वो कोमा के अंदर स्टेज के अंदर प्रेजेंट है, क्योंकि वो है तो लिविंग ही, तो यहाँ पे आप उसे कोमा के अंदर कंसिडर करेंगे। ठीक है, आगे देखते हैं।
इसके अलावा अगर हम नेक्स्ट पैराग्राफ की बात करें तो I don't think so इसके अंदर कुछ ऐसा इंपॉर्टेंट है, बस इतना ही सही लिखा हुआ है कि हम सभी लिविंग ऑर्गेनिज्म हैं जो रिस्पॉन्ड करते हैं इस तरीके से, तो ऐसा कुछ है नहीं इंपॉर्टेंट, तो इसे हम हाँ, स्किप करते हैं, आगे चलते हैं। अब यहाँ पर देखो तो अभी तक आपने क्या क्या पढ़ लिया, अभी तक आपने ये पढ़ लिया कि किस तरीके से हम ये डिसाइड कर सकते हैं कि कोई चीज़ लिविंग है या फिर नहीं है, इतना समझ में आ गया। अब हम नेक्स्ट टॉपिक पे आ रहे हैं, that is diversity in living world. तो डाइवर्सिटी इन लिविंग वर्ल्ड यहाँ पे इस वाले पैराग्राफ के अंदर हम बात करें तो आपको क्या मार्क करना है, the number of species that are known and describe range 1.7 से 1.8 million, they are refer to the biodiversity और the numbers of type of organism present on earth. तो इसे मार्क कर लो। सिंपल सा बायोडाइवर्सिटी का मतलब क्या है कि कितने टाइप्स ऑफ ऑर्गेनिज्म जो कि अर्थ पे प्रेजेंट है उसे हम क्या कहते हैं, बायोडाइवर्सिटी। bio मतलब कि आप बोल सकते हो ऑर्गेनिज्म से रिलेट कर सकते हो और कितनी वेराइटीज़ उनके अंदर प्रेजेंट है जो कि अर्थ पे प्रेजेंट है, that is biodiversity. तो इससे आपको यहाँ पे बायोडाइवर्सिटी के बारे में आइडिया होना चाहिए। इसमें से क्वेश्चन तो कोई नहीं पूछने वाला कि बायोडाइवर्सिटी क्या है, but for your general knowledge आप ये चैप्टर पढ़ रहे हो तो आपको ये पता होना चाहिए, ठीक है। आगे देखते हैं। तो यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट चीज़ जो शायद मैंने हाँ स्किप कर दिया कि यहाँ पे हम क्या डिस्कस कर रहे हैं। तो मैं चैप्टर तो आपको एक्सप्लेन कर ही रही हूँ, उसके अलावा आप एनसीईआरटी के अंदर भी मार्क कर रहे हो, साथ साथ मैं आपको ये भी बताती चलूँगी कि कहाँ कहाँ से क्वेश्चंस आ सकते हैं, किस वाले टॉपिक में से आपको क्वेश्चन पूछे जाएंगे और किस में से नहीं पूछे जाएंगे, ठीक है। तो जैसे हमारे नीट वगैरह के एग्जाम्स होते हैं उसके अंदर तो आपके वन मार्क मतलब वन मार्क्स नहीं मतलब एम सी क्यूज क्वेश्चन होते हैं, तो वहाँ पर आपके वन वर्ड क्वेश्चन होंगे, तो वहाँ पर भी आप यहाँ पर मैं आपको बता दूँगी, वो आप मार्क कर लेना। और इसके अलावा जो जो इंपॉर्टेंट था वो तो मैंने बता ही दिया है आपको, तो उसे आपको लर्न करना है, ठीक है। अब आगे चलते हैं। यहाँ पर नॉमेनक्लेचर, तो नॉमेनक्लेचर कहाँ से आया, किस तरह क्यों हमारे को नेमिंग करने की ज़रूरत पड़ी हर एक चीज़ की, तो वो यहीं से आया। फॉर एग्जांपल जैसे यहाँ पर कोई एक चीज़ है तो उसको हम किसी और नाम से जान बोलते हैं, कहीं हम थोड़ी दूर चले जाएंगे तो उसी चीज़ का कोई नाम चेंज हो जाता है। तो एक पर्टिकुलर नाम रहे उस चीज़ का ताकि हम उसे ईज़िली आइडेंटिफाई कर पाएँ। एक मतलब अगर हम बोलें फॉर एग्जाम्पल जैसे मैंगो को ही हम नाम लें, तो जैसे मैंगो का अब साइंटिफिक नेम क्या है हमारा, मैंजीफेरा इंडिका। तो यहाँ पे ये जो साइंटिफिक नेम है इसकी हेल्प से आप इसे कहीं पे भी आइडेंटिफाई कर सकते हो, मतलब सबको समझ में आ जाएगा कि हम इसकी बात कर रहे हैं। लेकिन अगर हम उनके लोकल नेम की बात करें तो हर जगह उसके अलग अलग नेम होते हैं, तो लोकल नेम को अवॉइड करने के लिए ताकि प्रॉब्लम ना हो कि हम किस चीज़ की बात कर रहे हैं, उसको ईजिली आइडेंटिफाई करने के लिए चीज़ों की हमने स्टार्ट किया किया नॉमेनक्लेचर, ठीक है। तो नॉमेनक्लेचर करने के लिए भी हमारे को क्या पता होना चाहिए, सबसे पहले हमें उसका क्या करना पड़ेगा, आइडेंटिफिकेशन करना पड़ेगा उस चीज़ की जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं, उसके बाद हम उसको कोई भी नाम दे पाएंगे। अब यहाँ पर देखो आपको दो फुल फॉर्म हैं जो कि मार्क करनी है, और आपके क्लास के अंदर क्लास टेस्ट जो होते हैं उसके अंदर तो ये बहुत ही कॉमन सा क्वेश्चन है और पूछ लेते हैं। इसके अलावा नीट वगैरह के अंदर भी आ सकता है ये आई सी बी एन और आई सी जेड एन, इनकी फुल फॉर्म क्या है तो यहाँ पे मार्क कर लो, international code for botanical nomenclature and international code for zoological nomenclature. तो जो नेमिंग वाला हमारा पूरा प्रोसीजर होता है, साइंटिफिक नेम्स जो कि दिए जाते हैं तो वो किसके प्लांट्स के अंदर किस कौन उसके किसके अंदर आता है, वो हमारा आई सी बी एन के अंदर, और एनिमल टेक्सोनॉमीज के अंदर वो किसके अंदर आता है, आई सी जेड एन के अंदर। तो इतना क्लियर हो गया। आगे चलते हैं। अब इस वाले पैराग्राफ में आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पता चलने वाले हैं, तो यहाँ पर इसे देखो। हर एक कोई भी चीज़ जो उसका नाम होता है उसको हम दो पार्ट में स्टडी करते हैं। सबसे पहले उसका होता है generic name, second word is specific epithet. तो जैसे मैंने अभी आपको बताया, अभी यहाँ पे आपको दिखेगा अभी मैंगो का हम बोलते हैं मैंजीफेरा इंडिका। तो उसका जो फर्स्ट वाला है वो क्या होता है उसका जेनरिक, और जो इंडिका है वो क्या है उसका स्पीशीज स्पेसिफिक एपिथेट, ठीक है। तो ये दो कंपोनेंट होते हैं किसी भी नेम के, तो इसे हम क्या कहते हैं बायोलॉजिकल नॉमेनक्लेचर। इतना क्लियर हो गया। और यहाँ पे अब आपको ये ध्यान रखना है, द ये जो नेमिंग सिस्टम है कि हम हर एक चीज़ को इस तरीके से नेमिंग प्रोवाइड करेंगे, ये किसने दिया था, कैरोलस लिनेयस। तो यहाँ पे इसे हाईलाइट करके लिख लो, this naming system given by Carolus Linnaeus. और यही हमारे फादर ऑफ टेक्सोनॉमी भी यही है। तो यहाँ से क्वेश्चन आ जाता है नीट के अंदर, आपको दिख जाएगा कि फादर ऑफ टेक्सोनॉमी कौन है, कैरोलस लिनेयस, ठीक है। तो इसे लिख लो, यहाँ पर ये लिखा नहीं है कि फादर ऑफ टेक्सोनॉमी कौन है, तो इसे अपनी बुक के अंदर मार्क कर लो, कैरोलस लिनेयस ही फादर ऑफ टेक्सोनॉमी है और इन्होंने ही हमारा नॉमेनक्लेचर को मतलब हर एक चीज़ का पर्टिकुलर नाम होगा, तो ये नेमिंग सिस्टम भी इन्होंने ही स्टार्ट किया था, ठीक है। तो अब ये वही एग्जाम्पल ऑफ मैंगो करके आपको यहाँ पे आप समझ में आ जाएगा जो मैं बोल रही थी, the scientific name of mango is Mangifera indica, ठीक है। तो इसे मार्क कर लेना। अब कोई भी जो हम नेमिंग करते हैं उसके लिए फोर यूनिवर्सल रूल्स हैं, तो आपको वो नेम्स फॉलो करने होते हैं, मतलब रूल्स फॉलो करते हैं ये लोग जब भी किसी भी चीज़ का नाम डिसाइड होता है। तो जो बायोलॉजिकल नेम्स होते हैं वो किस में होते हैं, लैटिन लैंग्वेज के अंदर होते हैं, और इन्हें हम रिटर्न किस में करते हैं, इटैलिक्स में। तो ये फोर पॉइंट्स आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं, इन्हें आप स्किप नहीं कर सकते हो, तो इसे समझ लो, ठीक है। पहला पॉइंट क्लियर हो गया। इसके बाद सेकंड पॉइंट देखो, the first word in biological name. तो ये हम मैंने आपको वहाँ पर भी अभी हमने देखा, जो फर्स्ट वर्ड है वो हमारा क्या होता है, जीनस को रिप्रेजेंट करता है, और जो सेकंड कंपोनेंट है that is indica, वो किसको रिस्पॉन्ड करता है, हमारा स्पेसिफिक एपिथेट को, ठीक है। आगे चलते हैं, जो हमारे नेम्स होते हैं इनको हम अलग अलग अंडरलाइन करते हैं, तो सेपरेटली अंडरलाइन करते हैं इन्हें, जैसे कि जैसे यहाँ पे देखो मैंजीफेरा है तो इसे इतना अंडरलाइन करेंगे और इंडिका को अलग से अंडरलाइन करेंगे। ये जब आप अपनी फाइल्स वगैरह बनाओगे तो वहाँ पे आपको समझ में आ ही जाएगा, ठीक है। जितने भी हमारे साइंटिफिक नेम्स होते हैं उसे हम इस तरीके से अलग अलग अंडरलाइन करते हैं। फोर्थ पॉइंट क्या है कि जो हमारा जीनस है, जीनस का नेम हमेशा कैपिटल से स्टार्ट होता है। देखो यहाँ पर आपको दिख भी रहा होगा एम कैपिटल से स्टार्ट है, और जो हमारा स्पेसिफिक स्पीशीज़ होती है बेसिकली जो स्पेसिफिक एपिथेट लिखा है, स्पीशीज़ की अगर हम बात करें तो ये हमारा क्या होता है, स्मॉल लेटर से होता है। तो इतना चीज़ क्लियर हो गई। तो फोर रूल्स क्या हैं एक बार अगर हम शॉर्ट में डिस्कस करें तो इन्हें हम जनरली किस लैंग्वेज में होते हैं, लैटिन लैंग्वेज में, रिटर्न किसमें होते हैं, इटैलिक्स में। फिर पहला वर्ड जो है हमारा वो जीनस को रिप्रेजेंट करता है, दूसरा वाला स्पेसिफिक एपिथेट को, फिर दोनों दोनों वर्ड्स को हम अलग अलग अंडरलाइन करते हैं। और लास्ट पॉइंट क्या है कि जो जीनस है वो कैपिटल लेटर से स्टार्ट होता है और स्पेसिफिक एपिथेट स्मॉल लेटर से स्टार्ट होता है। तो ये आप मैंजीफेरा इंडिका की हेल्प से ये सारे पॉइंट्स को रिलेट कर सकते हो और लर्न कर सकते हो, ठीक है। आगे चलते हैं। अब अगर हम बात करें क्लासिफिकेशन की, तो अब यहाँ पर देखो क्या है, हमें क्लासिफिकेशन की ज़रूरत क्यों पड़ी। जैसे अभी हमने पढ़ा कि नाम की ज़रूरत क्यों पड़ी, क्योंकि हम एक चीज़ को ताकि हम ईजिली आइडेंटिफाई कर पाएँ कि हाँ ये बंदा इस चीज़ की बात कर रहा है, तो हम साइंटिफिक नेम की हेल्प से उसको समझ सकते हैं। इसी तरीके से हम सारे जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म हैं, इतने सारे हैं, उन्हें हम सबको तो स्टडी नहीं कर सकते, तो इसलिए हमने ताकि हम सबके बारे में थोड़ी थोड़ी सी हमारे को इन्फॉर्मेशन हो, उन सब के बारे में हम समझ पाएँ, इसलिए हमने क्या कर दिया, क्लासिफिकेशन। तो यहाँ पे देखो यही लिखा हुआ है, since it is nearly impossible to study all the living organism, it is necessary to devise some means to make it this possible. तो हमारे को कुछ ऐसा करना पड़ेगा कि हम इसको पॉसिबल कर पाएँ, तो इसलिए हमने क्या कर दिया, क्लासिफिकेशन। अब क्लासिफिकेशन है क्या? Classification is a process by which anything is grouped into the convenient categories based on some easily observable characters. तो यहाँ पे समझ में आ गया होगा I think. तो क्लासिफिकेशन का मतलब क्या है कि किसी भी चीज़ को कैटेगराइज कर देना, ग्रुप में डिवाइड कर देना। फॉर एग्जांपल जैसे हम बात करें कैट है, डॉग है, काउ है, तो हम हम हर एक डॉग की स्टडी थोड़ी करते हैं। डॉग की तो काफ़ी सारी वैरायटीज़ हैं, हम सब डॉग की नहीं स्टडी करते, बट हमारे को पता है कि डॉग्स के अंदर ये ये कॉमन फीचर्स होंगे, तो हमने डॉग की स्टडी कर ली। It means हमारे को उन इसके अंदर जितनी भी अब स्पीशीज़ हैं, उनकी वैरायटीज़ हैं, उसके बारे में हमारे को आइडिया हो गया। तो ये जो ग्रुप ऑफ एनिमल्स हैं, फॉर एग्जाम्पल कैट का ग्रुप अलग हो गया, डॉग का अलग हो गया, काउ का, इसको हम क्या बोलते हैं, ग्रुप ऑफ एनिमल्स को हमने यहाँ पे क्या कर दिया, कैटेगराइज कर दिया, ठीक है। तो उनकी हमने कैटेगरी डिसाइड कर दी, इसे आप इस तरीके से समझ सकते हो। तो यही चीज़ यहाँ पर इन्होंने लिखा हुआ है, कैट, डॉग, वीट वगैरह का एग्जाम्पल लेके, तो यही चीज़ यहाँ पर एक्सप्लेन की गई है इस पूरे पैराग्राफ के अंदर, ठीक है। आगे देखो, the scientific term for these categories is taxa. तो वैसे तो हम इसे कैटेगरी बोलते हैं कि ये हमारी कैट की कैटेगरी हो गई, ये डॉग की हो गई, ये वीट की हो गई, मतलब सो ऑन, ठीक है, समझ गए हो गए I think आप। एनिमल्स की, एनिमल्स के अंदर जितने भी हमारे एनिमल्स हैं हमने उन्हें कैटेगराइज कर दिया। बट अगर हम उसे साइंटिफिक टर्म में बोलें कैटेगरी को हम क्या बोलते हैं, टैक्सा बोलते हैं, ठीक है। प्लांट is plant हमारा हो गया also form a taxa, wheat एक अलग टैक्सा हो गया, डॉग अलग टैक्सा हो गया, तो ये सारी हमारी कैटेगरीज को ही हम क्या बोलते हैं, टैक्सा बोलते हैं। आगे देखते हैं, Hence, based on the characteristics, all the living organism can be classified into different taxa. तो हम कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स के बेसिस पे हर एक लिविंग ऑर्गेनिज्म को डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरी के अंदर, डिफरेंट डिफरेंट टैक्सा के अंदर कैटेगराइज कर सकते हैं। तो इसी प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, taxonomy. The process of classification is taxonomy. अब यहाँ पे उन्होंने वो पॉइंट्स ले रखे हैं, लिखे हुए हैं कि किस बेस पे आप उन्हें कैटेगराइज करोगे। तो यहाँ पर देखो, एक्सटर्नल और internal structure along with the structure of cell, ये कुछ पॉइंट्स हैं जिसके बेस पे हम उन्हें कैटेगराइज कर सकते हैं। डेवलपमेंटल प्रोसेस, Ecological information of the organism essential and form basis of the taxonomic studies. तो I think बस मतलब ये आपको बताना चाह रहे हैं कि हम किस तरीके से उन्हें क्लासीफाई कर सकते हैं किन करैक्टरिस्टिक्स के बेस पे। अब यहाँ पे आपको जो मार्क करना है, identification, classification and nomenclature are the process that are basis of to taxonomy. यानी कि जो टैक्सोनॉमी है पूरा वो किस पे बेस करता है, तीन चीज़ों पे बेस है। आइडेंटिफिकेशन पे सबसे पहले हम किसी भी चीज़ को आइडेंटिफाई करेंगे, उसके बाद उसका नेमिंग, और हाँ फिर हम उसके बेस उसमें क्या कर पाएंगे, क्लासिफिकेशन कर पाएंगे। तो ये आपसे ये पूछ सकते हैं कि बेस क्या है हमारा टैक्सोनॉमी का, तो आइडेंटिफिकेशन, क्लासिफिकेशन एंड नॉमेनक्लेचर। तो ये तीनों चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, ठीक हो। आपको यहाँ क्या क्या मार्क करना है, the word systematic from derive from a Latin word systema, जिसका मतलब क्या है, systematic arrangement of the organism, ठीक है। तो यहाँ पे आपको ये मार्क करना है कि हमारे जो कैरोलस, कैरोलस लिनियस थे उन्होंने सिस्टेमा नेचर वर्ड यूज़ किया था। इसका मतलब क्या है, इसके अंदर क्या क्या आ जाता है। The scope of systematic was later enlarged to include identification, nomenclature, classification. Systematic taken into around account evolutionary relationship between the organism. तो अगर आपसे अब क्वेश्चन थोड़ा सा ये I think confusing हो गया, मैं इसे ब्रीफ करके एक्सप्लेन करती हूँ। तो यहाँ पे अगर आपसे क्वेश्चन ये आता है कि what is systematic, तो आप बताओगे कि ये जो वर्ड है ये हमारे लैटिन वर्ड से लिया गया है, इसका मतलब क्या है। इसके बाद इसका बेसिकली अगर हम ये मतलब क्या है कि क्या से हमारे जो ऑर्गेनिज्म है उनके बीच में इवोल्यूशनरी रिलेटेड वो किस तरीके से हैं, तो उसके वो हमारे को किसकी हेल्प से पता चलता है, सिस्टमेटिक हमारे को बताता है कि कोई भी जो ऑर्गेनिज्म है वो आपस में इवोल्यूशनरी कैसे इंटर रिलेटेड है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको ये जो मैंने मार्क करा हुआ है यहाँ पे, ये आप अपनी बुक के अंदर मार्क कर लीजिए। सो टू टॉपिक्स बचे हैं इस वाले चैप्टर के, that is taxonomic categories and taxonomical aids, ठीक है। तो ये दो टॉपिक्स आपके रह गए हैं, ये इस वीडियो के अंदर कवर नहीं कर रहे हैं क्योंकि वीडियो थोड़ी सी लॉन्ग हो जाएगी अगर ये भी इसी के अंदर कंटिन्यू करें तो उसे हम अनदर वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। बट अगर आप, मैं आपको ये बताऊं कि शॉर्ट में किस वीडियो के अंदर मतलब अब जो बचे हुए टॉपिक्स है उसके अंदर क्या क्या इंपॉर्टेंट है, तो वो आप अपनी बुक के अंदर टिल that mark कर सकते हो। सबसे पहले आपको टैक्सोन के बारे में पता होना चाहिए कि क्या होता है ये। इसके बाद स्पीशीज़, जीनस, ऑर्डर, फैमिली, इन सब के बारे में हम डिस्कस करेंगे कि मतलब इसमें से आपके क्वेश्चंस इस टाइप से आ सकते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे कैट है तो इसे हम फेलिस बोलते हैं, तो इसकी फैमिली क्या होगी, इस टाइप से आपके क्वेश्चंस हो सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये इन सब के बारे में क्लास, किंगडम, फाइलम, इन सब के ऑर्डर के बारे में डिस्कस करेंगे। और सबसे पहले ये इसे मार्क कर लो, हाईलाइट करके इंपॉर्टेंट लगा लेना, स्टार बना लेना कि ऑर्डर क्या होता है आपके टैक्सोनॉमिकल कैटेगरीज का, तो इसे आपको ध्यान रखना है, ठीक है। इसके बाद अब आप टैक्सोनॉमिकल एड्स के बारे में यहाँ पे अगर हम बात करें इस वाली टेबल में से कि कौन सी लाइन मतलब आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो ये फर्स्ट वाला आपको ध्यान रखना है। मतलब पढ़ना तो वैसे सारे ही है, बट ये आपका इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये ह्यूमन से रिलेटेड यहाँ पर बात की गई है, तो ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है।
आगे देखते हैं तो टेक्सोनॉमिकल एड्स में बता रही थी, तो टेक्सोनॉमिकल एड्स के अंदर आप क्या पढ़ोगे कि किस तरीके से हम अपने प्लांट्स एनिमल्स को प्रिजर्व कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप यही पढ़ने वाले हो। तो जो हर्बेरियम हो गया या फिर आपके जू वगैरह हैं, बोटेनिकल गार्डन है, ये सारे टेक्सोनॉमिकल एड्स के अंदर आ जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप मार्क कर सकते हो ये नेशनल बोटेनिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ पर है, इंडिया के अंदर लखनऊ में है, तो ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। इसके अलावा आपके हर्बेरियम यहाँ पे बोटेनिकल गार्डन में से तो बस इतना हम मतलब इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट इसमें आपको पता होना चाहिए कि आपका हर्बेरियम क्या होता है। तो हर्बेरियम बेसिकली अगर शॉर्ट में मैं बताऊं तो यहाँ पे आपका क्या होता है, जैसे प्लांट्स की लीव्स वगैरह हैं उन्हें ड्राई करके उन्हें प्रिजर्व किया जाता है। एक शीट टाइप की होती है, जैसे आर्ट की एक शीट होती है, तो वहाँ पे इसको पेस्ट कर देते हैं। I think आपने हर्बेरियम फाइल बनाई भी होंगी। तो उसके बाद यहाँ पर उसका कलेक्टर का नेम, किस फैमिली से बिलोंग करता है, इस प्लांट का साइंटिफिक नेम क्या है, वो सारी चीज़ें आपकी यहाँ पर मेंशन रहती हैं, ठीक है। यहाँ पे फिर म्यूज़ियम, तो म्यूज़ियम तो वैसे आपने विज़िट भी किया होगा। और एक इंपॉर्टेंट चीज़ जो कि आपको पता होनी चाहिए, जैसे आपने देखा भी होगा जो आपकी क्लास के अंदर एनिमल्स होते हैं जिन्हें हम मतलब कुछ प्रिजर्व एनिमल्स रहते हैं जिन्हें आप इस ऐसे स्पेसिमेंट्स देखते हो, तो उनके अंदर आपने देखा होगा कि उनके अंदर सॉल्यूशन प्रेजेंट होता है। तो वो सॉल्यूशन किस चीज़ का होता है, फॉर्मेलिन होता है बेसिकली वो, और वो किसका होता है, आपका फॉर्मेल्डिहाइड का बना होता है, ठीक है। H C H O chemistry के अंदर आपको पता होगा फॉर्मेल्डिहाइड के बारे में, तो ये वो उसका ही सॉल्यूशन होता है, उसके अंदर हम प्रिजर्व करके रखते हैं स्पेसिमेंट्स को। तो अगर क्वेश्चंस आ जाए कि फॉर्मेलिन फॉर्मेलिन क्या है या फिर किस चीज़ का यूज़ करते हैं प्रिजर्व करने के लिए एनिमल्स को, तो वो क्या है हमारा फॉर्मेलिन, जो कि फॉर्मेल्डिहाइड से फॉर्म होता है, ठीक है। तो ये पता होना चाहिए। अब मैं इसमें आपको क्या क्या इंपॉर्टेंट है वो शॉर्ट में बता देती हूँ, ठीक है। जूलॉजिकल पार्क के अंदर तो I think आपको इसमें सच कुछ इंपॉर्टेंट है नहीं, और ये बोटेनिकल गार्डन के अंदर ये तो यहाँ पे ये मार्क कर लेना, ठीक है। इसके अलावा आपका ये की, ये वाला इंपॉर्टेंट है। अगर आपका टेक्सोनॉमिकल एड में से क्वेश्चन आता है तो इसमें से बहुत ही ज़्यादा चांसेस हैं कि इसमें से आए। तो की भी आपका एक टेक्सोनॉमिकल एड ही है, इस जिसको हम यूज़ करते हैं for identification of plant and animal based on similarities and dissimilarities, ठीक है। फिर जो हर एक स्टेटमेंट होती है इसके अंदर, उसके लिए यहाँ पर वर्ड यूज़ किया गया है, each statement in key is called lead. तो लीड क्या है वो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। इसके बाद कंट्रास्टिंग पेयर्स ऑफ करेक्टर्स को हम क्या बोलते हैं, कपलेट बोलते हैं, तो ये आपको यहाँ से पता होना चाहिए, ठीक है। तो key is generally analytical in nature, तो ये थोड़ा सा मतलब ऐसे आ सकता है कि डिफाइन करो की को, या फिर लीड क्या है, कपलेट क्या है, इसमें से छोटे छोटे क्वेश्चंस आ सकते हैं, तो ये वाला आपको अच्छे से पढ़ना है। आगे बात करें तो ये हम क्या पढ़ रहे हैं, हम ये पढ़ रहे हैं कि अभी ये जो टेक्सोनॉमिकल एड हैं इसमें हम ये पढ़ रहे हैं कि किस तरीके से हम एनिमल और प्लांट को प्रिजर्व कर सकते हैं। तो ये जैसे जू हो गया, प्लांट, ये की हो गया, बोटेनिकल गार्डन, ये सारे उसके एग्जाम्पल्स हैं, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर ये लास्ट पैराग्राफ है आपका इस चैप्टर का, तो यहाँ पे आपको दो से तीन लाइंस हैं जो कि मार्क करनी है अपनी बुक के अंदर। मैनुअल्स क्या होता है, मोनोग्राफ्स किसके बारे में इंफॉर्मेशन कंटेन करता है, और एक लाइन और थी अभी मुझे वो दिख नहीं रही है, हाँ ये रहा फ्लोरा। तो flora contain the actual account of the habitat and distribution of plants of a given area, यानी कि बस इसमें इसका मतलब इतना है कि मैनुअल्स अगर आपसे पूछ ले कि मैनुअल्स में के अंदर कौन सी इन्फॉर्मेशन प्रिजर्व होती हैं, तो यहाँ पे provide information for identification of name of species found in an area, यानी कि ये एरिया की इन्फॉर्मेशन को कलेक्ट करता है। Monograph contain information on any one taxon, तो ये आपको थोड़ा सा इसके बारे में आइडिया होना चाहिए। तो यहाँ पे आपका ये चैप्टर एंड होता है, first chapter that is the living world. और अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी है, बेनिफिशियल लगी है, तो अपने फ्रेंड के साथ शेयर कर लीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए सो that आपको ऐसी और videos time to time available होती रहे। Now thank you and bye.